तो आईए दोस्तो इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि अगर आपके फोन की कैमरे क्वालिडी बहुत ही स्लो है या आपके पास कोई ऐसा फोन है जिसमें कैमरा क्वालिडी विल्कुल ही लो है और आप उसमें DSLR की तरह विल्कुल फोटो या वीडियो को सूट क आना चाते हैं तो कर सकते हैं पर करने के लिए आप लोगों को एक छोटी सी एप्लिकेशन की जरूरत पढ़ने वाली है जी हाँ दोस्तो एक छोटी सी एप्लिकेशन है इस एप्लिकेशन को यूज कीजिए पर उस एप्लिकेशन को यूज करने से पहले उनके अंदर में कु असी अप्लिकेशन है सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा पहले सेडिंग को समझे तो दोस्तों आपके सामने ये एप्लिकेशन दिखेगा इस एप्लिकेशन को ऊपिन करना है यह application का नाम है HD camera आप धिहान से देखे यह 2023 का यह application है ऐसे तो play store पे बहुत सारे application है पर इस application का जो काम है आप देखकर चौकने वाले हो तो देखो दोस्तों सबसे पहले तो इस application को open करना है कहां से install करना है सब कुछ बता दूँगा इस video में जैसी open करोगे तिहां कुछ permission को allow क करने के लिए कहेगा इसके permission को allow कीजिए अब दोस्तों जैसी मैंने permission को allow किया तो देख सकते हैं क्या भी मैंने स्रीफ कोई setting नहीं किया है आप इस camera को देख रहे हैं इस camera पर गहास है किस तरीके से दिख रही है और इस camera से देख सकते हैं किसकी गहास की quality कितनी जबर्जस्त दीख रही है अब मैं अपने हाथ को यहां पर रख रहा हूं तो देख सकते हैं कि मेरी हाथ कितनी सुंदर और इस camera पर देख रहे हैं कुछ ही इस परकार का दिख रहा है अभी इतना अंतर आपको देखने को मिल रहा है लेकिन अभी इसके अंदर में बहुत सारी setting है उस setting को कर लिजिए उसके बाद देखिएगा इसकी quality को तो setting कैसे करनी है यहां पर setting का option है setting के option पर क्लिक कीजिए करने के बाद में सबसे उपर में ही front size का एक setting है इसके उपर में क्लिक करना है जैसी क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको front photo size यह नि फोटो setting हो रही है photo size कितना रखना चाते हैं तो maximum photo size आप लोगों को दोस्तों यह वाला रखना है 16.9,19,10,80 इसके उपर में tick कर दीजिए उसके बाद में back size photo size की बात हो रही है इसको भी आप इतना ही पर click कीजिए यह दो setting करने के बाद में यहां पर watermark का एक option देखने को मिल रहा है देख सकते है watermark watermark के उप दिखाई दे time दिखाई दे GPS location दिखाई दे यानि कि जो कुछ आप चाहते हो photo के side में लिखवान आये सब अपने मर्जी से customize कर सकते हो अगर करना है तो ठीक है नहीं करना है तो इस button को बंद करो उसके बाद में थोड़ा सा बैक होखेंगी यहां पर आपको एक image quality दिख रही है उसके बाद आप लोगों को थोड़ा सा नीचे और बढ़ेंगे यहां पर आपको video control का option मिलेगा अब यहां पर video control के सबसे उपर में क्लिक कीजिए अगर आपका phone मान लीजिए कि 4K support करता होगा तो 4K दिखेगा अगर आपका phone 4K support नहीं करता है 1080 support करता है तो 1080 दिखेगा तो आपको यहां 1080 पर set है इसको छोड़ दिजिएगा उसके बाद back size की बाद करें तो back size भी यहां पर 1080 पर set है तो ठीक है नहीं तो 1080 पर set कर दीजिए ठीक है उसके बाद में अब आपको यहां पर video का option मिलता है इसके उपर में किलिक करकर default के उपर में ही set रहने दीजिए औ और कोई setting नहीं करना है डिरेक्ट आपको यहां से कट करकर बाहर निकलना है जैसी बाहर निकलेंगे आप यहां पर photo और यहां पर video का option है फोटो के लिए देखिए हम आपके सामने इसको photo क्लिक करते हैं देखिए यहां पर देख सकते हैं कि इस गुलदस्तिय की photo देखिए क कितनी जवर्जस्त आ रही है और इस camera को हटाते हैं इस पर हम आते हैं तो यहां पर देखिए कुछ इस परकार को इस camera से आ रहा है पर जब देख सकते कि कितना जवर जस्त फोटो यहां पर आ रही है यहां तो हो गया photo quality बात करते हैं video quality की अब यहां पर video का option है इस video पर क्लिक कीजिए उसके बाद में एक pro mode का भी option है वीडियो के अंदर में यहाँ पर pro mode का option है pro mode पर क्लिक करेंगे उसके बाद में कुछ इस परकार का interface आपको देखने को मिल जायेगा यहाँ पर आप ratio सेलेक्ट कर सकते हैं कैसा ratio में 16.9 या 9.16 में किलिक करना है या फिल्टर है, फिल्टर पे क्लिक करकर आप अपने हिसाब से फिल्टर लगा सकते हैं, जैसा फिल्टर में आप वीडियो सूट करना चाहते हैं, देखिए, बहुत सारे फिल्टर हैं, एक से बढ़कर एक फिल्टर आप लगा कर वीडियो को सूट कर सकते हैं, अगर आपके फोन की कौालिटी विल्कुल ही लो से लो दी हुई है तो आप एक बार इस application को जरूर ट्या करें इस application से आप अपने फोन की quality को इतनी जबरजस्त बना सकते हो दोस्तों कि आपको अपनी आँखों पर विश्वास ही नहीं होगा तो इस वीडियो में हम आप लोगों को इसी application के बारे में बता रहे थे आप इसको यूज करोगे तो आपको हुदि समझ जाओगे कि यह application कितना जबरजस्त है अब बात करते हैं इस application का नाम क्या है तो देखो दोस्तो यही application है जिसका नाम है HD Camera 2023 for Android यह application प्ले स्टोर पे बहुत ही असानी से मिल जाएगा नहीं तो वीडियो के description में link है वहाँ से भी जाकर आप इस app को download करकर बहुत ही असानी से यूज कर सकते हो तो वीडियो में इतना ही वीडियो helpful लगी तो वीडियो को like और चैनल को पहली बार आए हो